नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं उस समय पूरे देश में अलग-अलग भाषाओं में एक ही प्रचार प्रसार चल रहा है, थैंक यू मोदी जी। हम भी आज आपके साथ मिलकर थैंक यू मोदी जी दोहराएंगे। सबसे दिल दुखाने वाली खबर पहुंची, जिसकी आशंका कल से बनी हुई थी, फादर स्टेन स्वामी नहीं रहे। फादर स्टेन स्वामी की उम्र चौरासी साल थी। वह देश के संभवतः सबसे उम्रदराज ऐसे कैदी थे जिन्हें आतंक के मामले में गिरफ्तार किया गया। स्टेन स्वामी, जो लोग जानते हैं उन्हें पता है कि उन्होंने अपनी पूरी उम्र गुजारी आदिवासी और बाकी अधिकारों के लिए लड़ते हुए। वे झारखंड में लंबे समय से आदिवासियों के बीच काम कर रहे थे, शिक्षा का प्रचार कर रहे थे, अधिकारों का प्रचार कर रहे थे। उन्हें गिरफ्तार किया गया 8 अक्टूबर 2020 को। तमिलनाडु में जन्मे स्टेन स्वामी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग ढंग का नाम और मुकाम रखते हैं। आज वह हमारे बीच नहीं रहे। हम यह नहीं कह सकते कि उनकी मौत एक नेचुरल मौत है, क्योंकि पूरे देश ने देखा, न्याय प्रणाली ने देखा, नेताओं ने देखा कि किस तरह से चौरासी साल का यह शख्स लगातार गुहार लगा रहा था और ख़ास तौर से अप्रैल से जब से उनकी तबीयत खराब हुई तब से कि उन्हें जमानत मिले, उन्हें छोड़ दिया जाए। वे वापस अपनी जगह पर जाकर काम करना चाहते थे, आराम करना चाहते थे। लेकिन यह बात मोदी सरकार को बर्दाश्त नहीं थी। उन्हें भीमा कोरेगांव मामले में अभियुक्त बनाया गया, बाकी 16 अभियुक्तों के साथ-साथ उन्हें गिरफ्तार किया गया। बीच में छन-छन के खबरें आ रही थी कि किस तरह से उनके लिए, जो कि चौरासी साल के थे, उनको तमाम तरह की बीमारियां थीं, उनके लिए खाना पीना, अपने आप अपने दैनिक कार्य करना बहुत मुश्किल होता जा रहा था। लेकिन अदालतें तो अदालतें हैं और उस पर मोदी सरकार, थैंक यू मोदी सरकार का जो आलम है वह क्या ही कहिए। तो हम पाते हैं कि स्टेन स्वामी, उन्हें जमानत नहीं मिलती। चौरासी साल के इस व्यक्ति को जमानत नहीं मिलती, जिनको इतनी गंभीर बीमारी कोरोना से वो पीड़ित रहे, बहुत मुश्किल से अदालत के कहने के बाद, दबाव डालने के बाद उन्हें हॉस्पिटल में जगह मिली, उनका इलाज शुरू हुआ, लेकिन जमानत नहीं मिली। जमानत की सुनवाई भी आगे टाल दी गई और उनके जानकार बताते हैं कि जब उन्हें यह पता चला कि उनकी जमानत पर कोई गंभीर नहीं एक्शन हो रहा है, तब उनका दिल, उनका शरीर पूरी तरह से टूट गया। कल से वह वेंटिलेटर पर थे। तो एक तरफ तो हमें दिखाई देता है इस मोदी सरकार में कि स्टेन स्वामी जैसे व्यक्ति को जमानत नहीं मिलती। मैं आपके साथ साझा करती हूँ वह अंश जो उन्होंने अपनी गिरफ्तारी के सामने समय कहा था। What is happening to me is not something unique happening to me alone. It is broader process that is taking place all over the country. We are all aware how prominent intellectuals, lawyers, writers, poets, activists, students, leader, they are all put into jail because they have expressed their dissent or raised question about ruling powers in India. We are part of the process. In a way, I am happy to be part of this process. I am not a silent spectator, but part of the game and ready to pay price whatever be it. Stan Swamy ने कहा कि वह विरोध में जो आवाज़ उठ रही है उसके साथ खड़ा होना चाहते हैं और इसके लिए भले ही कोई ही कीमत क्यों ना देनी पड़े, वह कीमत अदा करने के लिए तैयार हैं। और मोदी सरकार ने, इस पूरे के पूरे सिस्टम ने, इस जुडिशरी ने बहुत भारी कीमत स्टेन स्वामी से ली। सिर्फ स्टेन स्वामी से ही नहीं, जो लोकतंत्र को बचाने वाली ताकतें हैं उनसे भी स्टेन स्वामी के रूप में एक बहुत बड़ी कीमत इस देश ने अदा की। वहीं हम पाते हैं कि दिल्ली में जामिया मिल्लिया इस्लामिया में सरेआम गोली चलाने वाला राम भक्त गोपाल खुलेआम घूम रहा है। हरियाणा में पंचायत में देश के कानून की मर्यादा की धज्जियां उड़ा रहा है। सुनिए, अगर आप सुन पाएं किस तरह से वो खुलेआम कहता है मुसलमान लड़कियों का अपहरण करना बहुत ज़रूरी है, मुसलमानों को काटने की बात कह रहा है।
हमारी बहनों को ले जा सकते हैं, तुम उनकी को उठा के नहीं लेके आ सकते? अरे तुम्हें तो नाम बदलने की भी जरूरत नहीं है। अरे तुम सलमा को नहीं ला सकते क्या? उन बहन बेटियों को हलाला से, हिफाजत से आजादी तो दिलाओ, उनको सम्मान से चला।
लेकिन वह देश के लिए खतरा नहीं है। ऐसे तमाम लोग मोदी सरकार में, खट्टर सरकार में या भाजपा शासित सरकार में आगे बढ़ रहे हैं, उन्हें जगह दी जा रही है। इससे पहले भी हमने देखा था कि ऐसे ही नफरत उगलने वाले करनी सेना के व्यक्ति को भाजपा में एंट्री मिली। कितना दुख होता है जब हम देखते हैं कि ऐसे तमाम लोग छूटे बाहर घूमते रहते हैं और वे लोग, स्टेन स्वामी जैसे लोग, जिनका पूरा का पूरा जीवन सामने है, उन्हें हमारी अदालतें जमानत तक देने को तैयार नहीं होती। मेडिकल ग्राउंड पर भी उन्हें जमानत नहीं मिलती। जबकि हम जानते हैं कि इस देश में ऐसे सांसद हैं जिनके ऊपर अपराध बहुत गंभीर लगे, आतंक के अपराध लगे, आरोप साबित हुआ, उन तमाम लोगों को जमानत मिलती है, मेडिकल ग्राउंड पे वो बाहर रहते हैं, बहुत से लोग वापस अपनी पॉलिटिक्स में चले जाते हैं। लेकिन ये जो मंजर है जहां स्टेन स्वामी और उनके जैसे तमाम लोग जनता के पक्ष में जो लोग खड़े हुए हैं, उन्हें जो बुनियादी हक मिलते हैं उसकी भी गारंटी कहीं नहीं हो पाती। और निश्चित तौर पर ऐसे में हम बस यही कह सकते हैं कि इतना खौफनाक मंजर दिलाने के लिए, हमारी आंखों के सामने से गुजारने के लिए आपको थैंक यू तो बनता ही है मिस्टर पीएम। फ्रांस से फाइटर जेट विमान राफेल की खरीद, उसका जिन एक बार फिर बाहर है। मोदी सरकार ने पूरी कोशिश की कि यह जो खरीद हुई है, इस खरीद जब हुई थी उस समय भी बहुत गंभीर सवाल उठे थे, दलाली की बात उठी थी, रिलायंस को उसमें शामिल कर कर किस तरह से शामिल किया गया, डसॉल्ट को किस तरह से प्रेशर बनाया गया कि वो रिलायंस के साथ हाथ मिलाए, यह सब चीज़ें एक बार भारतीय राजनीति में सामने आ चुकी और इन्हें बहुत बखूबी मोदी सरकार ने शांत कर दिया, निपटा दिया। लेकिन देखिए अब फिर फ्रांस में यह मामला उठा है, इसकी जांच के लिए अलग से प्रावधान किया गया है, जज को बाकायदा इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है। तमाम तरह की खबरें हम तक पहुंच रही हैं, किस तरह से इसमें अलग-अलग ढंग से रिश्वत दी गई, दलाली हुई, किस तरह से इसमें रिलायंस को शामिल किया गया, सारी चीज़ें छन छन कर हमारे सामने दोबारा आ रही हैं। इस पर उस समय भी मोदी सरकार नकार रही थी कि कुछ नहीं हुआ, विपक्ष ने इसे मुद्दा बनाने की कोशिश की थी, लेकिन हम सब जानते हैं कि यह मुद्दा बैठ गया था और चुनाव में जीत हुई जिस तरह से मोदी सरकार की दोबारा, उसके बाद से यह मुद्दा नहीं रहा। लेकिन अभी इसका प्रेत फिर बाहर निकला है और निकला है फ्रांस में।
इस संदर्भ में देखिए कितना दिलचस्प एक बयान सामने आता है। उस समय इसे सुप्रीम कोर्ट में इस पे सुनवाई ना हो, इसका सारा श्रेय पूर्व प्रधान न्यायाधीश chief justice of India Ranjan Gogoi को जाता है। उन्होंने इस मामले को पूरा का पूरा निपटा दिया, इस पर कोई सुनवाई आगे इस मामले को बढ़ाया नहीं और तमाम फैसले उन्होंने ऐसे किए अंत में जाते जाते जिससे ये साफ-साफ दिखाई दे रहा था कि मोदी सरकार और वह एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं। इसका फायदा भी इस रूप में हमें दिखाई दिया कि जब वह रिटायर हुए तब मोदी सरकार ने उन्हें राज्यसभा में सांसद बनाया। एक तरफ फ्रांस में एक जज राफेल जांच की पड़ताल करने के लिए नियुक्त किए गए हैं, वहीं दूसरी तरफ भारत में जो न्याय प्रणाली है, जो जज रहे, उन्होंने खुलेआम कह दिया कि हम इस पे कमेंट नहीं करेंगे। शायद दुनिया भर में जिस तरह से राफेल घोटाले की चर्चा है, जिस तरह से भ्रष्टाचार की चर्चा है, जिस तरह से भारतीय न्याय प्रणाली और वहाँ की जो साठगांठ है उसकी चर्चा है, उसके लिए भी थैंक यू मोदी जी तो बनता ही है। कीमतों में जो उछाल है वह अपने आप में बेमिसाल है। इस पर बहुत समय से थोड़ी-थोड़ी खबरें आ रही हैं, लेकिन निश्चित तौर पे हम जानते हैं कि मीडिया में यह एक बड़ी खबर नहीं बना हुआ है। हाल में यह है कि आप किस-किस पर चिंता व्यक्त करिए। आप प्याज पर रोइए, आलू पर रोइए, रसोई गैस पर चिंतित होइए, जीवन की तमाम ज़रूरी चीज़ों के महंगे होने पर चिंतित होइए। घरेलू रसोई गैस जिस पर इतने बड़े-बड़े विज्ञापन हमने और आपने और इस पूरे देश ने देखे, तमाम पेट्रोल पंप में उज्ज्वला गैस स्कीम के तहत मोदी जी के पूरे के पूरे होर्डिंग्स लगते थे। हम सब जानते हैं कि उस स्कीम का क्या अंजाम हुआ है। आज हम सब जान रहे हैं कि रसोई गैस की कीमतों में जो उछाल है, रातों रात पच्चीस रुपये, इससे पहले पचास पचास रुपये करके महीने में सौ रुपये महंगी कर दी गई। और पेट्रोल की खबर, पेट्रोल की खबर तो ये है कि अगर आप लखनऊ में पेट्रोल भरवाते हैं और गाड़ी दिल्ली की है तो पेट्रोल वाला कहेगा आप थोड़ा ज़्यादा पेट्रोल भरवा लीजिए, आपके शहर में तो सौ का आंकड़ा पहुंच रहा है, यहाँ भी तीन चार रुपये कम है। यानी सौ रुपये की पावन सीमा को पार करने के लिए पेट्रोल पूरी कोशिश कर रहा है और डीजल कहता है तू चल मैं आया। यह हाल इस देश में उस समय है जब पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था कोरोना और उसके बाद की जो पूरी की पूरी आपदा रही उससे जूझ रही है, भीषण मंदी है। और हमने देखा कि जब पत्रकार पूछने की कोशिश करते हैं वित्त मंत्री से कि जब इतनी तबाही है अर्थव्यवस्था में तो आप टैक्स कम क्यों नहीं कर देते, वह उसका जवाब तक नहीं देती हैं। एयर इंडिया देश भर में अपनी संपत्ति की नीलामी कर रहा है, बाकायदा विज्ञापन छप रहा है। निश्चित तौर पर थैंक यू है मोदी जी। सवाल सिर्फ कीमतों का या सवाल सिर्फ अधिकारों का ही नहीं, सवाल यह भी है कि इस दौर में जो दलित अस्मिता है, जो दलित भेदभाव है, जातिगत भेदभाव है, उससे कैसे जूझ रहे हैं लोग। इसमें जो खबर सामने आई पिछले दिनों कि आईआईटी मद्रास में जो मानविकी और सामाजिक विज्ञान विभाग एचएसएस के सहायक प्रोफेसर विपिन ने अपने इस चमकते हुए संस्थान से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने ईमेल द्वारा अधिकारियों को अपना इस्तीफा भेजा और उन्होंने अपने इस्तीफे में सीधे-सीधे कहा कि किस तरह से अलग-अलग चरणों में, परतों में जातिगत भेदभाव चल रहा है। आईआईटी यानी देश का प्रीमियम इंस्टीट्यूट, ऐसा इंस्टीट्यूट, ऐसा संस्थान जिस पे देश को फक्र होता है। कई बार इससे पहले भी इस तरह की खबरें आई हैं, लेकिन हम पाते हैं कि जिस संविधान की दुहाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरे अपनी जो पारी खेली उसमें शुरुआत में उन्होंने दी, जब इस तरह के वाक़ये सामने आते हैं जहां पर जातिगत उत्पीड़न को झेलते हुए देश के शीर्ष संस्थान से लोग इस्तीफा देते हैं, तब पूरा का पूरा महकमा, पूरी की पूरी सरकार चुप्पी साध लेती है। निश्चित तौर पर जिस तरह से पिछले कई सालों में दलित उत्पीड़न बढ़ा है, दलित महिलाओं पर अत्याचार बढ़ा है और इस पर मोदी सरकार ने आपराधिक चुप्पी साधी हुई है, उनके मंत्रियों ने चुप्पी साधी हुई है, इस पर शायद आप कहें कि थैंक यू मोदी जी कहा जाए या ना कहा जाए। अच्छे दिन का वादा करके केंद्र में सत्ता में पहुंचे मोदी और उनकी पूरी की पूरी सरकार ने किस तरह से गरीबों का भला किया है, यह शायद इस समय देश के गरीब सबसे अच्छे ढंग से जानते हैं। एक महज आंकड़ा 2005 से 2015 के बीच 270 मिलियन लोग गरीबी से बाहर आए थे और मई 2021 में जो आंकड़ा मिला है उसके मुताबिक करीब 230 मिलियन लोग गरीबी रेखा में वापस गए हैं। गरीबी, गरीबों के लिए दिए जाने वाले तमाम जो सब्सिडीज़ हैं, तमाम जो सुविधाएं उनको मिलनी चाहिए, इस पर मोदी सरकार कितनी मेहरबान रही है, किस तरह के तमाम दावे किए गए हैं, यह इस देश की जनता ने देखा है। इस कोरोना महामारी में भी अनाज के अलावा वह भी बहुत अंत में फैसला किया, अनाउंस किया पाँच किलो अनाज प्रति व्यक्ति, लेकिन कोई आर्थिक मदद किसी भी गरीब के पक्ष में इस मोदी सरकार ने नहीं दी। और दावा यह है कि वह अच्छे दिनों की सरकार है। थैंक यू मोदी जी। जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं, उस समय एक बहुत दिलचस्प चीज़ इस देश में हो रही है। हमारे पैसे से, यानी देश की जनता से जो पैसे लिए जाते हैं, जो कर के रूप में लिए जाते हैं, जो सरकार के पास रहते हैं, उन्हीं पैसों से देश के प्रधानमंत्री को थैंक यू कहा जा रहा है। यानी देश की जनता का पैसा देश की जनता के पक्ष में खर्च करने के लिए भी मोदी जी का धन्यवाद दिया जा रहा है। यह एक नई रवायत, नया सिलसिला मोदी सरकार ने शुरू किया है। पहले उनके मंत्री जो उनके साथ काम करते हैं, वह किसी फैसले के लिए बड़े-बड़े ट्वीट करते थे और कहते थे मोदी जी का शुक्रिया। अब आप देखिए, ये वैक्सीन को लेकर जो पूरे देश भर में अभियान चलाया जा रहा है, उसमें जितना पैसा करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं इन बड़े-बड़े होर्डिंग्स, इन प्रचार तंत्र पे, जो शायद अगर देश की जनता पे खर्च करते, वैक्सीन को बाहर से खरीदने में खर्च करते, बाकी और तमाम ज़रूरी सुविधाओं को मुहैया कराने में खर्च करते, तो लाखों लोगों की जान न गई होती। और अगर मैं बात करूं हमारी दिल्ली की, देश की राजधानी दिल्ली की, या तेजी से तैयार हो रहा है जो चुनाव के लिए उत्तर प्रदेश, उसकी, आपको दिखाई देगा कि हर जगह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बड़ा बड़ा होर्डिंग लगी हुई है, जिसमें वह मोदी जी को धन्यवाद दे रहे हैं। यह सब खेल चल रहा है हमारी आंखों के सामने। मानो देश अगर यह फैसला करता है, देश की सरकार यह फैसला करती है कि देश के नागरिकों को मुफ्त वैक्सीन दी जाएगी, तो वह देश के नागरिकों पर उपकार है, जिसके लिए देश के नागरिक उसे धन्यवाद देंगे। और वैसे झूठ बोलने में मोदी सरकार का कोई सानी नहीं है। हम्म, आपको तो याद ही होगा पंद्रह लाख का वह चुनावी जुमला, जिसे बाद में उन्होंने कह दिया कि वह चुनावी जुमला था। उसी तरह से 2021 के अंत तक सबको वैक्सीन लगाने की लंबी चौड़ी घोषणा की गई। कहा गया कि साल के अंत तक, यानी 2021 के अंत तक 107 से लेकर 110 करोड़ लोगों को वैक्सीन की डबल डोज लग जाएगी। लेकिन देखिए, इसी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जो हलफनामा दिया है, जो आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, उसके मुताबिक इस साल के अंत तक सिर्फ एक तिहाई डोज जो है उसमें कमी होगी, यानी जितना वादा है उससे एक तिहाई डोज की कमी की आशंका इस सरकार को है।
इससे पहले भी कोरोना पे जो मोदी सरकार ने और खुद जिसकी कमान मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संभाल रखी थी, जिस तरह से कोरोना पे झूठ फैलाया गया था, जिस तरह से देश की जनता को यह बताने की कोशिश की गई थी कि ताली थाली से कोरोना भाग जाएगा, उसकी वजह से लाखों भारतीय नागरिकों की जान गई, गंगा लाशों से पट गई। यह झूठ बहुत भारी पड़ा भारतीय नागरिकों पर। लेकिन आप और हम जानते हैं कि झूठ बोलने में बेमिसाल हैं और निश्चित तौर पर इस पर थैंक यू मोदी जी तो बनता ही है, है ना?